तो कैसे हैं आप सभी लोग और जैसा कि आप जानते हैं आज नाइंटीन अक्टोबर तो चलिए शुरू करते हैं आज के पॉर्टेंट डेज के साथ और इंपॉर्टेंट डेज को रिवाइस करना जरूरी क्यों हो जाता है मैं यह बताता हूं देखिए बहुत सारे डेज जि बनाया जाता है या किस दिन को किस उपलक्ष में रखा गया है ठीक है और इसी के माध्यम से आप थोड़ा बहुत हिस्ट्री से भी जुड़ जाते हैं थोड़ा बहुत जिवर्फी से भी जुड़ जाते हैं तो चलिए जानते हैं आज के इंपॉर्टेंट डेज को कोफी अगर आप देखें तो इंडिया का मेजर क्रॉप नहीं है बढ़ एक कैश क्रॉप ज़रूर है जो कि मोस्टली साउथ इंडिया में ग्रो किया जाता है ठीक है वर्ड वेजिटेरियन डे यानि विश्व साकहार देवस भी इसी दिन मनाया जाता है देन आ जाते हैं से क्यों प्लक्ष में और इसी वज़े से हम बनाते हैं इंटरनेशनल डेया नॉन वायलेंस क्योंकि महात्मगांदी जाने जाते थे अपने अहिंसा के लिए अहिंसा पर्मोधरम ठीक है थर्ड ऑक्टोबर को वर्ल्ड हैबिटेट डे ठीक है और जर्मन यूनिटी टेजिए वर्ल्ड हैबिटेट डेयानि की वर्ल्ड आप देखते हैं प्रत्वी हमारे हमारा यह नहीं बनकि कई और स्पीशी का भी हैविटेट है तो एक तरीके से यह इस चीज़ को हम यूनों रिकर्गनाइज करने के लिए एक महसूस करने के लिए कि हमारे है इसीलिए हम मनाते है वर्ड हैबिटेट दे जर्मन यूनिटी डे के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है कि कैसे वर्ड वॉर्ड टू के बाद जर्मनी दो धड़ों में पढ़ गया था वेस्ट जर्मनी और इस जर्मनी और उसके बीच में आ गई थी बर्लिन वॉल तो 1949 थर्ड ओक्टोबर के दिन दोनों वेस्ट एंड इस जर्मनी ने अपने बीच की दिवार यानि बर्लिन वॉल को गिरा के अपने को दोबारा यूनाइट किया और बनाएक यूनाइट जर्मनी ठीक है फॉर्ट ऑक्टोबर को वर्ल्ड एनिमल वेलफेर डे मनाया जाता है आप सभी जानते हैं पशुपूर्ता कितनी ज्यादा बढ़ चुकी है जंगल खत्म करते जा रहे हैं अभी एक रिपोर्ट आई जिसमें पाया गया कि 90 से लेके अब तक हम 73 परसेंट जंगल खत्म कर चुकी है ठीक है तो इसी लिए हम मनाते हैं वर्ल्ड एनिमल वेलफेर डे की कैसे हम उनके ल और काफी कंभी समस्या है ये इस लेह होता है मैं बहुत सफर करना पड़ता है सेवंफ अक्टूबर को वर्ल्ड कॉटन डे मना जाता है विश्वत का पास दिवस और एट डिवर पो इंडियन एएफोस टें ठीक है इंडियन एफोस यह इंपॉर्टेंट हो जाता है और इस एक सो पचासवा वर्ड पोस्टल डे जिसके उपलक्ष में इंडियन पोस्टल डिपार्टमेंट ने रिलीज की को मेमरेटिट पोस्टल स्टेंप एक जो टेडिकेटर थी एक सो पचासवी जहती लिए नाइन्थ ऑक्टोबर के बाद बढ़ते हैं टैंथ अक्टोबर में मना आप सभी लोग जानते की फिजिकल हेल्थ के तरह ही मेंटल हेल्थ पी कितनी इंपॉर्टन हो जाती है बिकस पीपल आ सफरिंग नाओदेज फ्रॉम डिप्रेशन इंसाइटी स्ट्रेस लॉट तो इसलिए वर्ड मेंटल हेल्थ डे क्यानी मानसिक जो हमारा स्वास्त है उस आइस से रिलेटेट इशूस को उसके बारे में अवेर्नेस विलाने के लिए ठीक है जैसे कि हमारी आई ब्लाइंडनेस हो गई या हमारा जो मायोपिया प्रेस बायोपिया जो इस तरह की जो यह डिजीज पाई जाती है और साथ ही इसमें एक और चीज चुपी हुई है कि इस बार इस बार इंडिया को डबली एचो ने सट किट दिया है एक डिजीज एलिमेनेट करने के लिए जैसे हमें पोलियो के लिए भी मिल चुका है और उस डिजीज का वह आई से रिलेटेट ही डिजीज है उसका नाम अगर आपको याद हो तो आप बता सकते हैं फिलाल अ हम आगे तो 11 अक्टोबर को इंटर नेशनल डे ऑफ ता गर्ल चाइल हम सेलिब्रेट करते हैं ठीक है क्योंकि आप जानते कहीं जगें सेक्स रेशियो में बहुत उता अंतर आप देखने को आप देख सकते हैं जैसे कि पहले इंडिया के सेट हरयाना में सेक्स रेशियो बह सब्सक्राइबर यह कुछ राज्यों में तो आप देखेंगे कि लड़कियों की संख्या दोड़ी जात है ठीक है तो 12 अक्टोबर को इस बार दशायरा था लेकिन इंपोर्टेंट है हमारा वर्ल्ड अर्थ्राइटिस दे यानि कि विश्व गठिया दिवस ठीक है एक जानके हुल कि कैसे कं किया इसके लिए कदम उठाए जाते हैं ब्रेस्ट कैंसर विमेंज में बाती कमन कैंसर है और थी घाक चैन्सर कैंसर बहुत जलोंदी हो का दिए जब तक सल्ट में 진 इसपर बारे में awareness विलाने के लिए हम मनाते हैं फौर्टींत ऑक्टूबर को वर्ल्ड स्टैंडर्ड दे यानि विश्व मानक दिवस हम मनाते हैं जैसे हमारे स्केल्स हो गए मीटर्स केलो ग्रैम लीटर्स इन सब को इन सब के प्रश में हमें आते हैं वर्ड स्टैंडर्स दे 15th October को आ जाते है तो World Students Day मनाया जाता है और World White Cane Day भी इसी दिन मनाया जाता है White Cane हमारा एक equipment होता है जो यूज किया जाता है हमारे blind people की तरह क्या equipment होता है जो छड़ी होती है White Cane जो foldable भी होती है और खुल जाती है उसे White Cane कहा जाता है Global Hand Washing Day यह भी हम 15th October कोई मनाते हैं क्या होता है इस दिन क्यों मनाते हैं हम sanitation को sanitation को इसके बारे में aware करने के लिए Global Hand Washing Day मनाते हैं आप सभी जानते कि अगर हमारे हाथ साफ नहीं है तो हाथों से ही हम जातर चीज़े consume करते हैं तो कितनी सारी विमारियों को हम निमंत्रण दे रहे हैं इसलिए Hand Washing बहुत जरूरी है Regular intervals पर Regular Time पर और International Day of Rural Women भी हम 15th October को मनाते हैं ठीक है साथ ही 16th October को बढ़ते हैं तो World Food Day यानि विश्व खादि दिवस हम मनाते हैं और हम मनाते हैं World Anesthesia Day Anesthesia is a drug और इसे दिया जाता है जातर operations से पहले ठीक है जिसे आप को एरिया या आप की whole body थोड़ी मितलब सुन हो जाए बेन फील ना हो इसी लिए Anesthesia दिया जाता है World Spine Day भी हम इसी दिन मनाते हैं ठीक है Spine Day और 17th October को आते हैं तो International Day for Eradication of Poverty यानि गरीबी खुन्मूलन के लिए यह कह सकते गरीबी को कम करने के लिए हटाने के लिए International Day for Eradication of Poverty हम इस दिन करनाइस करते हैं इस चीज में कदम उठाते कैसे हम Poverty को करें जैसे इंडियान ने भी मन देगा जो जिसे और नरेगा भी थी मन देगा इसको हमने चालू किया इसी के साथ-साथ हम कह सकते हैं कुछ ऐसी योजना है इंसे हम इंडिरेक्टली किसानों को या गरीबों को फाइदा पहुचा रहे हैं उसे हम Poverty कम कर सकते हैं ठीक है Scholarship उसी ना एक पार्ट है और साथ ही मनाते हैं हम महार्शी वालमी की जैनती महार्शी वालमी की यानि की रामायन के रचैता ठीक है करेंट अफेर्स पर आजाते हैं अपने वन लाइनर्स पर जो आज के हिसाप से इंपोर्टन है या पिछले एक दुदिन के हिसाप से इंपोर्टन है तो सबसे पहला हमारा हो जाता है है एवरी एर ऑन ऑक्टूबर 18 वर्ल्ड मैनोपॉस डे इस ऑब्जर्व डूबली ठीक है तो विश्विर रजो निवर्ति दिवस काफी कठे नाम है लेकिन इंग्लिश में बोलेंगे वर्ल्ड मैनोपॉस डे ठीक है मैं आपको नहीं पता है तो बता दूं देखिए एक उ एक तरीके से ऐसा माना जाता है कि इसके बाद उनकी चाइल्ड कंसीव करने की जो चंपता होती है वो चली जाती है मतलब इसके बाद प्रेंसी होना आड हो जाती है तो बढ़ते हैं अपने सेकंड अपडेट की तरफ जो है इंडिया प्रोवाइड ओवर 487 क्रोर इन लोंस प्रवाइड करेंगे और इंडिया और बंडेश में तो इस तरीके से और हमारा बजट बहुत बहुत जाद रहता है के लिए एरांड 7-800 क्रोर्स हम एवरी यर भुटान में भी स्पेंड करते हैं तो अपने पड़ोसी देश में इंडिया काफी करता है तो यहां पे एक जलब पॉट्राइन प्रतिस्था परियोजना याननि की वाटर पाइपशल करने की परियोजना है उसमें इंडिया नेने अभी इन्वेस्ट किया है । ओसले मिचिन मोरियmez मैं एक और अपडेट मारिशस के बारे में मौरिशश के पास एक आइलेंड हुआ करता था या में मौरिशस को चाहँ जबेडन लेकिन तो इसे के साथ बढ़ते हैं अपने अगले यानी तीसे नंबर के पास जो की है इंडिया इंटरनेशनल सेंटर का बीश वासिक उत्सब आयाएइसी अनुभाव का उत्सब नएक जिल्दी में होगा बिवाइसी की पिकिष्वं भी आप यहां पे देश सकते हैं इंडिया इंटरनेशनल सेंटर का सब्सक्राइब का नाम है अनुभाव कला का उत्सव कहां पर होगा नई दिल्ली में 18 टीक है फोर्स पर बढ़ते तो इंकम टेक्स रूस फॉर सेलरीड इंप्लोई ठीक है यानि केंद्रिय प्रतिक्ष कर बोर्ड ने वेतन भूगी करबचारियों के लिए आयकर नियमों में संशोधन किये हैं तो जो टेक्स अब तक हम भरते हैं उनके कुछ रूस इंड़ेशन में कुछ हमने संशोधन किये हैं इंडिया ने फिफ्त हमारा अप्डेट हो जाता है इंडिया विवान कपूर वना सिल्वर मैडल इन ट्रैप इवेंट ऑन ऑक्टोबर 17 तो विवान कपूर जी जो है उन्होंने शूटिंग वर्ड कप फाइनल्स पे इंडिया वो सिल्वर मैडल दिलाया है ठीक है चांदी क सुप्रीम कोर्ट अपहल्ड कॉंस्टिटूशनल वैलिडिटी ऑफ सेक्शन 6 ए और सिटीजिंशिप एटीक है तो जो नागरिक्ता कानून है जिसकी धारा है सिक्स एको संब्यधाने के रूप से बैद करार दिया कि क्योंकि आज कल आप जानते थे कि कुछ सालों से सी ए ए वह रहा है वह इंडिया सकते हैं नारिक ले सकते हैं ठीक है सी यह वैसे भी एन रसी से अलग है अई आपको जानने की जरूब होते हैं ठीक है से भी ने स्टॉक एक्सचेंज मेकेनिजिम की जरीए डेट सेक्यूरिटी में लिक्विडिटी विंडो फैसिलिटी शुरू करन शेयर में इन्वेस्ट करां से च Most में कुछ उसली आपको मfilled जाती है तो इसी तरह सेक्योरिटी सों भीप तो इसके लिए लिक्विडिटी विंडो फैसलेटी जो है अभी सेबी ने स्टार्ट करी है सेबी ने स्टार्ट करी सेबी एक राइटरी बॉडी स्टॉक एक्सचेंज की ठीक है और बढ़ते हैं यूनियन मिनिस्टर नितन गर्टरी इनाउग्रेटिटा इंटरनेशनल मैथन सिंपोजियम एंड एक्जिबीशन ऑगनाइजड बाइदा नीति आयोग इन न्यू डैली ओन ऑक्टोबर सेवेंटीन तो केंदी मंत्री मंत्री नितिन गड़करी ने सब 17 अक्टूबर को नई दिल्ली में नीति आयोग त्वारा आयो जित अंतरराश्ट्री मेथनॉल संग मेथनॉल भी हमारा काफी एक पॉटेंट फ्यूल की तरह यूज में आता है उसी के उपलक्ष में इंतराश्टी है मेथनॉल संगोष्टी का एवंप्रदर्शनल के कवद हाटन किया गया है दिल्ली में ठीक है बढ़ते अपने 10 अपडेट की तरफ जो कि है इंडिया अरे कैसी ठीक है इन्होंने चेस्ट मास्टर कभी तरफ तो इसके साथ बढ़ते हैं अपने MCQ टाइप क्वेश्चन की तरफ और अगर आपने ध्यान से अटेंड किये होंगे उपर के वन लाइन तो आपको इसमें काफी मदद मिलने वाली है तो देखिए पहला हमारा कोशन कि क्या हो जाएगा और इसका ठीक थेंचर हमारा हो जाता है असां में बहुत चार्डा थां होती है निटा इस की तरफ से बांगलादेश की तरफ से होने वाली श्चैट को रोकने के लिए आसां काफी कदम उठाता रहता है और पुशिच करता है कि रही कि किसी तरइक ानि इंडिया तो चलिए दुबारे से बोलते हैं सेकेंड क्वेशिन जो हमारा है कॉर्डिन टू एन्सी आर्बी रिपोर्ट्स 2024 वाट इस परसंटेज एन्ट सुसाइड केस इंडिया थे अब जानते हैं कि पढ़ाई का और इन सब चीजों का बहुत सारी चीज़े पढ़ाई हो इस सब का कितना प्रेशर होता एक स्टूडेंट के उपर जिसकी वजए से सुसाइडल टेंडेंसी आ जाती हैं सुसाइड केसे में बहुत रैपिट इंक्रीज देखा गया है ठीक है यहां पर आपको फिगर्स देखने को मिलेंगे टू परसंट परसंट इस शायद आपको स यहां हो ञेए बेंगने में खूटे लग रहा हुँ के विखने केसी कि यह इसमें कितने परसंट का इंक्रीज कितने पासंट कह स्टों यह सिन ए पूर परसंट मेंया को मिला है ईसा इसलीं में तरफ आपने पढ़ती हैं तो हो जाता है रीасी संटली इंडिया प्रोईया ए स रुपीज फोर एटी सेवन क्रोर इन इट्स ओन करेंसी फॉर्स ताइम तो विच कंट्री पॉर वाटर पॉप पाइप्लाइन रिप्लेस्मेंट प्रोजेक्ट तो यह मैंने अभी अभी आपको बताया था और मैं आशा करता हूं आप इसका करेक्ट आंसर दे पाएंगे मौल हैं है एक स्रीव मशीन गुटेक्ट विच डिजीज टीक है तो इंडियन कांसल ऑफ मेडिकल डिसर्च यानि की आई सीमार ने अभी हैंडेल्ड ब्लॉक्त अब एक स्रीव मशीन ऑदाया है किस डिजीज को डिटेक्ट करने केलकर तो इसका करेक्ट आंसर आप बताएंगे तो इसका करेक्ट आसर हो जाएगा टीबी यानि ट्यूब क्लोसिस टीबी ऑप्शन सी फिफ्ट कोश्चन हमारा हो जाता है वेन हैस से भी रिसेंट्ली अनाउंस्ट लॉंच ऑफ लिक्विडिटी विंडो फैसिलिटी टू ओवर कम दा लिक्विडिटी क्रच इन दा कॉर्प करेक्ट आंसर आप बताएंगे तो यह एक नवंबर को होने वाली है एक नवंबर को होने वाली है भी हुई नहीं है सिक्स्थ क्वेश्चन हमारा है हूँ रीसेंट्ली और इंटरनेशनल मेथनॉल सिंपोजियम एंड एक्जिबीशन इन निव डैली ठीक है तो इसका अभी आप बताएंगे कि इसका प्रेक्ट आंसर हमारा हो जागा नितिया है वही आरहे आ जो अभी उनलाय में कर रहा है तो आपको भाग ध्यान से हुनने सुनना होता है कि आप एक करेक्ट आंसर सेवंत हमारा हो जाता है वेर रिसेट्ट्ली वादा पॉर्मेशन ऑफ इंडिया तुर्किये फ्रेंड्शिप एस्सोसिएशन एंडाउंस इंडिया तुर्किये बहुत टाइम से इंडिया और तरकी के रिलेशन में दरार देखने को मिल रही थी ठीक है और लेकिन अभी उस समय से कुछ चेंजिस अब्जर्व करने को मिले हैं तर इंटरनेशनल जो हमारे संबंध हैं किसी कंट्री तुर्की के साथ सुधरने वाले हैं तो यह अभी कहां पर अनॉंस किया गया है यह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा है यहां पे जो इस्तानबुल है यह तुर्किये की राज़ानी जाती है इस्तानबुल और अंकारा भी आप तुर्किये में ही देखिने जबकि यह दो हमारे जो इंडिया के सिटीज हो जाते हैं एट्थ कोशन में बढ़ते हैं रिसेंट्ली निकिता पोर्वाल ऑफ टैश वन टाइटल ऑफ मिस इंडिया 2024 ठीक है तो निकिता पोर्वाल कहां की है जुन्होंने अभी मिस इंडि अक्टोबर 18 2024 ठीक है कौन सा कैमपेण देखिए है कौन सा कैमपेण हमारा सेव फ्रॉम फ्रॉड इसका नाम आप जाते हैं कि सेव फ्रॉड कैमपेण तो इस कैमपेण को ऑक्टोबर 18 को गवर्मेंट आप इडिया ने कहां पे लांच किया है इसका करेक्टान से आप दो किया इन एन अने औररी डॉक्ती डिगरी इन पॉलिटिकल साइंस घ्या सटीक है तो प्रेसिदेंट प्रॉड दी मुर्मू जी को किस कंट्री में ऑनर्री डॉक्त्री डिगरी धी गई है पॉलिटिकल साइंस की तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अखिर जीडिया चाहिए इसका मतलब अन्री डॉक्ट कर अब दिख्री का मतलब हुता हुँने असली में कोई डिख्री हासे लिए उनके सम्मान में उन्हें टिरी भी जाती है उन्हें नमबर पर आ जाते हैं तो डीसंटी वाट परसेंटेज इंट्री इएरणेस अलाउंस य भी आप्रूव किया गया है और कितने परसेंट बड़ा है इसका अंसर आप बताएंगे तो यह बड़ा है 3 परसेंट यानिकी इसको 35 प्रजेक्ट स्टार्ट करने के लिए किस प्रदेश ने मंजूरी दिया है तो यह हमारा हो जाएगा हिमाचल प्रदेश ठीक है रूरल डेवलेप्मेंट में बढ़ा योगदान देता है हमारा नवार ठीक है इसका करेक्टांसर आप बताएंगे यानि एफ ए ओ की रिपोर्ट के अनुसार कौन जलवाई यू परिवर्तन से होने वारे नुक्सान से सर्वधिक प्रभावित है तो आप उसका करेक्टांसर हमारा हो जाएगा रूरल फॉर्मर और ठीक होती है क्या होती है फूड एक्रिकल्ट्र ओंडाईएशन शूड शितम हिल्मे में उसको सबसे जादा नुक्सान होने वाला है हमारे क्लाइमिट जीच वाठ्ल मेंट सह से इसमें लास्ट कंट्री जॉइन करने वाला कौन सा बंदया है तो यह हमारा हो जाता है इरान इस दे लास्ट कंट्री तरफ तो जो हो जाता है तो इसका आप बताएंगे हमारे सेकेंड सॉरी लास्ट कोशिन का डी सेंटली अगाइडलाइन इस विच वर्ड हैस बैंड इन दे अड्वर्टाइजिंग ऑफ ठीक है तो इसका तरेक्टांसर आप बताएंगे सस्टेने बिलो हो जाएगा नेच्रल हो जाएगा और और है जानते हैं जो ब्रैंड सेंगे बनाने लगें यह और गया है लेकिन असल में होता कुछ नहीं है और नेच्रल के नाम पे भी सिर्फ कैमिकल्स का ही कंद्यूम आप खरेंगे विश्टेनेबल कुछ भी होता नहीं है विकार सिर्वर्मेंट को डिस्ट्रॉइ करके ही यह तो इसी के साथ देखे हमारे करेंट अज खतम होते हैं और मैं यही कहारा चाहूंगा है और साथ में देखे प्लीज सब्सक्राइब दो चैनल से एक मोटिविशन देखे वीडियो बनाने का और इन सारे क्वेश्चन्स को ढूड़ने का और रिकार्ड करने का और इसे के साथ अगर आप पीडियाफ डाउन्लोड करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन से हमारी वीडियो के लिंक मिल जाएगा हमारे टेलिग्राम चैनल का जिसे जॉइन करके आप डेली पीडियाफ डाउन्लोड कर सकते हैं और साथ ही वहां से आपको मिलेंगे डेली क्वेश् चैट रेस्पॉंसेज भी सुना रहे हैं तो आप डियेक्ट्लिया से पढ़के सुछ कर सकते हैं अपने किसी और सब्चेक की तरह है तो ठीक है इसी के साथ थैंक्यू आव गूद डेंग बाई-बाई-बाई-एंड सब्सक्राइब तो चैनल को